जय माँ बगलामुखी। Maa Baglamukhi के समस्त भक्तजनों को जय माता की। सभी अपने घर में पूजा पाठ इत्यादि कराते हैं, ब्राह्मण को निमंत्रण देते हैं, विप्र देवता आते हैं, आपके यहाँ पूजा पाठ इत्यादि कार्य को संपन्न विधिवत कराते हैं। उसके बाद में हम उस पूजा पाठ के लिए ब्राह्मण को कुछ दक्षिणा देकर संतुष्ट करते हैं। उसके बाद विप्र देवता हमें आशीर्वाद देते हैं। ब्राह्मण क्या है? ब्राह्मण का कर्म, धर्म और उनका दायित्व केवल एक ही है कि अपने यजमान की शुभता के लिए कामना करना। चाहे किसी ब्राह्मण को कम आता है, किसी ब्राह्मण को ज़्यादा आता है, कोई विद्वान है, कोई कम पढ़ा लिखा है, परंतु जो उनकी विचारधारा है, जो उनके ब्रह्मत्व में उनके कर्मनिष्ठ होने का जो शास्त्रों में विधान बताया है कि ब्राह्मण का एक ही दायित्व है कि वो अपने यजमान के शुभता की कामना करें। यजमान उनको दक्षिणा देकर उनको संतुष्ट करते हैं तथा उनका आशीर्वाद पाते हैं। बहुत से यजमान पाठ इत्यादि पूर्ण होने के बाद ब्राह्मण देवता को कहते हैं कि अभी पैसे नहीं है, बाद में आपके पैसे दे देंगे, परंतु वो यज्ञ निष्फल हो जाता है। शास्त्र कहते हैं, मैं नहीं कहता इस बात को, शास्त्र इस बात को कहते हैं कि जिस यज्ञ में तुरंत प्रभाव से दक्षिणा ना दी जाए, यज्ञ की पूर्णाहुति के तुरंत बाद ब्राह्मण को उसका धन देकर, उसकी दक्षिणा देकर अगर संतुष्ट नहीं किया जाए तो वो यज्ञ निष्फल हो जाता है। जिस यज्ञ की पूजन सामग्री, बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि ब्राह्मण को दक्षिणा दे देते हैं, परंतु वो जिनके यहाँ उनका व्यवहार है उन लोगों से पूजा पाठ का सामान ले आते हैं कि उसको अगले महीने दे देंगे या दो महीने बाद दे देंगे। ऐसा नहीं करना चाहिए, उससे भी यज्ञ का प्रतिफल उन लोगों को नहीं मिल पाता। किसी भी कर्म अनुष्ठान में तुरंत विप्र देवता को दक्षिणा देने से फल की तुरंत प्राप्ति होती है। शास्त्रों में कहा गया है कि कृत्वा कर्म च कर्ता च तूर्ण दध्याचित दक्षिणाम तत्क्षणम फलम आपनोति वेदे रक्तमिदम मुने।
कि ब्राह्मण को तुरंत दक्षिणा देने से तुरंत जो है हमें फल की प्राप्ति होती है। जो लोग ब्राह्मणों को यज्ञ पूर्ण होने के बाद भी दक्षिणा नहीं देते तथा उनका उपहास करते हैं, उन लोगों के लिए शास्त्रों में कहा गया है कि दक्षिणा विप्रमुपदस्य तत्काले न दीयते, एक रात्रि व्यतीते तु तद्दानम द्विगुणम भवेत। कि कर्म पूर्ण होते ही ब्राह्मण को दक्षिणा दे देनी चाहिए, जिससे आपने जो कर्म किया है, जो पुण्य, यज्ञ, पूजा पाठ इत्यादि किया है, उसका लाभ आपको तुरंत प्राप्त हो सके। एक रात में, एक रात्रि के पश्चात दक्षिणा दो गुना हो जाती है। शास्त्र ऐसा कहता है, मासे सतगणम, मासे सतगुणम प्रोक्तम द्विमासे तु सहस्त्रकम संवत्सरे व्यतीतेषु तु सदाता नरक ब्रजेत। कि एक माह में सौ गुना और महीने में सौ गुना और महीने के अंदर महीना उपरांत एक हज़ार गुना और एक सम्मत व्यतीत हो जाए तो दाता नरक को ग्रहण करता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। शास्त्र इस बात को कहता है। तो मैं उन लोगों से प्रार्थना करूँगा कि जो लोग ब्राह्मणों के साथ ऐसा करते हैं उनको उस यज्ञ का प्रतिफल नहीं मिलता। देखो, आपने देने तो हैं, मैं ऐसा नहीं कहता कि आप ब्राह्मणों के पैसे का हरण करते हो या आप उनको दक्षिणा नहीं देते, परंतु कुछ ब्राह्मण अपने लालच के वशीभूत भी यजमान को भ्रमित करते हैं। वो कहते हैं, मान लिया किसी से हमने बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये लेने हैं, वो कह देंगे आप दस हज़ार दे देना, बीस हज़ार हमें बाद में दे देना। तो ऐसा करने से क्या है कि यजमान का नुकसान है। ब्राह्मण को तो आज नहीं तो कल मिलेंगे, उसको तो मिल रहे हैं, परंतु जिस यज्ञ के द्वारा आपकी जो कामना है उस कामना की सिद्धि तो आपकी नहीं होती। सभी माँ बगलामुखी के भक्तों को जय माता की। माँ बगलामुखी आपके जीवन में मंगलमय बनाए रखे, भगवती से हम यही कामना करते हैं। जय माता दी।